Hello friends, welcome to Agrawal cooking classes. I am Sejal Agrawal. Friends, आज हम आइसक्रीम्स की सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें हम अलग अलग टाइप्स की काफ़ी आइसक्रीम्स बनाएंगे और ये आइसक्रीम्स बिल्कुल क्रीमी, सॉफ्ट एंड मार्केट जैसे बनने वाली है। तो फ्रेंड्स, आप इन गर्मियों के सीज़न में ये सारी आइसक्रीम्स की रेसिपीज़ ट्राई करना और मुझे बताना कि आपको ये आइसक्रीम्स कैसे लगे। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आइसक्रीम बनाना। सबसे पहले हमें आइसक्रीम बनाने के लिए मेजरिंग स्पून्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो फ्रेंड्स, मैंने एक बाउल ले लिया है और इसमें हम लेंगे डेढ़ tablespoon G M S powder. Ice cream बनाते वक्त आपको मेजरमेंट्स का खास ध्यान रखना है। ये आप टेबल स्पून्स, टीस्पून्स से गिनकर ही ले। हमने लिया है डेढ़ टेबल स्पून G M S powder, डेढ़ टेबल स्पून ही हम लेंगे कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर हमारे सबके घर में अवेलेबल होता है। एक टेबलस्पून हम उसमें डालेंगे मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हो। ध्यान रखिए फ्रेंड्स, हमने लिया है डेढ़ tablespoon G M S powder, डेढ़ tablespoon cornflour, one tablespoon milk powder और हम लेंगे सबसे छोटी वाली जो स्पून होती है वन एट टीस्पून, मतलब जो वन फोर्थ से भी आधा लेना है हमें स्टेबलाइज़र पाउडर। स्टेबलाइज़र पाउडर हमारे आइसक्रीम को जल्दी मेल्ट होने से रोकता है। तो ये सारी पाउडर्स हमने एक बाउल में ले लिए हैं। ये सारे पाउडर्स हमको मिक्स कर लेने हैं अच्छे से। और अब हम दूध लेंगे और तीन से चार टेबलस्पून दूध हम इस पाउडर्स पाउडर में ऐड करेंगे। हमें जो टोटल आइसक्रीम बनानी है वो आइसक्रीम हम बनाने वाले हैं आधा लीटर दूध के साथ। तो हम, हमने ले लिया है आधा लीटर दूध और उसी दूध में से दो से तीन टेबलस्पून दूध हम इन पाउडर्स में मिला देंगे। ये दूध ठंडा है, इसमें आप ठंडा दूध या रूम टेम्परेचर का दूध ले सकते हो। ये पाउडर्स में तीन से चार टेबलस्पून दूध मिलाकर हमें इसका एक पेस्ट बना लेना है। याद रहे फ्रेंड्स, ये जो पेस्ट हम बना रहे हैं इसमें किसी भी तरह के कोई भी लम्स नहीं होने चाहिए। और हमें ये क्रिया करनी बहुत ज़रूरी है। अगर हमने डायरेक्ट पाउडर सारे दूध में ऐड कर लिए तो बहुत से लम्स बन जाएंगे और हमारा जो आइसक्रीम का टेक्सचर है वो अच्छे से नहीं आएगा। इसलिए हमें अलग बाउल में ये सारे पाउडर्स मिक्स कर कर थोड़े से दूध के साथ इसका पेस्ट बनाना है। देखिए फ्रेंड्स, हमने एकदम अच्छे से इसका पेस्ट बना लिया है।
अब हमने जो आधा लीटर दूध लिया हुआ है वो हम गर्म करने के लिए रख देते हैं। जब ये दूध हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा और इसमें उबाल आने लगेगा तब ये पाउडर का पेस्ट जो है हमें ऐड करना है दूध में। बहुत से लोगों की ये कंप्लेंट आती है कि हम आईसक्रीम बनाते हैं लेकिन हमारे आईसक्रीम में आइस क्रिस्टल्स आते हैं या टेक्सचर ठीक से नहीं आता या बहुत पाउडर पाउडर लगता है। तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करना। इस रेसिपी में आपको ऐसे टाइप के कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं आएंगे। इसमें हमें जो चीनी डालनी है उसका प्रपोर्शन है एट टेबलस्पून। आठ टेबलस्पून हमें चीनी लेनी है। ये जो रेसिपी मैंने दी है ये एकदम परफेक्ट है, professional है और ये बिल्कुल भी फेल होने वाली रेसिपी नहीं है। तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करना। अब तक आपने अगर मेरा channel सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरा channel ज़रूर सब्सक्राइब करना और आपके friends एंड रिलेटिव्स को मेरे रेसिपी शेयर करना। तो इन गर्मियों के सीज़न में आपको मार्केट से किसी भी तरह की आईसक्रीम लाने की कोई ज़रूरत नहीं, आप बना सकते हो एकदम perfect ice cream घर में ही। देखिए फ्रेंड्स, हमारे दूध में अभी उबाल आ गया है तो हमने जो पेस्ट बना कर रखा था सारे पाउडर्स का वो हम इस दूध में ऐड कर देंगे और दो से तीन मिनट तक इसे अच्छे से उबलने देंगे। ये जो रेसिपी है ये फटाफट से बनने वाली है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे चीनी। बस चार से पाँच मिनट टोटल इसे हम उबालेंगे ताकि ये जो चीनी है वो भी अच्छे से घुल जाए और जो हमने पाउडर्स डाले हैं कॉर्नफ्लोर, जीएमएस पाउडर, ये ये भी अच्छे से दूध के साथ पक जाए। बिल्कुल आधे लीटर दूध में हम ढेर सारी आईसक्रीम घर में ही बना सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, कितना क्रीमी और गाढ़ा हो गया है हमारा ये जो मिश्रण है आईसक्रीम का। आईसक्रीम के लिए दूध लेते वक्त हमेशा आपको एक ध्यान रखना है कि आपको फुल फैट मिल्क ही लेना है, मतलब आपको भैंस का गाढ़ा दूध ही लेना है। अगर आपने गाय का दूध यूज़ किया है तो उसमें फैट्स के कंटेंट्स कम होते हैं, इसीलिए हमारे जो आईसक्रीम की क्वालिटी है वो उतनी बढ़िया नहीं बन पाएगी। इसलिए आप हमेशा फुल फैट क्रीम का, फुल फैट मिल्क का ही यूज़ करें। जब भी हमको आईसक्रीम या कुल्फ़ी कुछ सेट करनी होती है तो हमेशा फुल फैट मिल्क ही ले। देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो मिश्रण है वो उबलने लगा है, एकदम अच्छे से ये पक गया है। अब इसे गैस बंद करके हम ठंडा होने देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो मिश्रण है वो ठंडा हो गया है। अब आज जो कि हम Vanilla ice cream बना रहे हैं तो इसमें हम ऐड करेंगे वनीला एक्सट्रैक्ट या फिर वनीला इसेंस। आपको ध्यान रखना है कि ये जो मिश्रण है ये जब भी गर्म होगा तब तक हमें किसी भी तरह का कोई भी इसेंस इसमें मिलाना नहीं है। ये हमेशा ठंडा होने के बाद ही इसमें हमें इसेंस ऐड करना है। मैंने टू टीस्पून्स के करीब इसमें वनीला इसेंस मिक्स कर दिया है। ये अच्छे से मिक्स होने के बाद हम इसे फ्रीज़र में सेट होने के लिए पाँच से छः घंटे तक रख देंगे। आईसक्रीम सेट करने के लिए आप कोई भी एयर टाइट कंटेनर का यूज़ कर सकते हो, लेकिन ऐसे जो एल्यूमिनियम के आईसक्रीम बॉक्स आते हैं जिसके साथ लीड भी होता है, उसका यूज़ करने से आईसक्रीम बहुत जल्दी सेट हो जाती है। मैं हमेशा इन्हीं बर्तनों का यूज़ करती हूँ। अगर आपके पास ऐसे अवेलेबल नहीं है तो आप कोई भी एयर टाइट कंटेनर का यूज़ कर सकते हो। अब ये हम लीड लगा के पाँच से छः घंटे तक इसे सेट करने के लिए फ्रीज़र में रख देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, पाँच से छः घंटे हो गए हैं और हमारा जो आईसक्रीम है वो सेट हो गया है। मतलब फर्स्ट सेटिंग हमारे आईसक्रीम की हो गई है। ये थोड़ा सा हार्ड बनता है, तो अब हम क्या करेंगे, एक छुरी की हेल्प से इसके छोटे-छोटे पीसेस कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने आईसक्रीम सेट किया है, तब ये आधा डब्बा भरकर हमारा आईसक्रीम सेट हुआ है। और जब हमारी फाइनल आईसक्रीम बनकर रेडी होगी तो वो इससे डबल क्वांटिटी में हमारी रेडी होगी। अब ये जो आईसक्रीम है ये छोटे-छोटे पीसेस कर लिए हमने, ये सब हम एक बोल में निकाल लेंगे। ये बिल्कुल ही professional तरीका है आईसक्रीम बनाने का और एकदम परफेक्ट तरीका है, तो आप ये ज़रूर ट्राई करना। देखिए फ्रेंड्स, इसे थोड़ा सा चम्मच से मैं फेंट रही हूँ, उसके बाद इसे हम बीटर से अच्छे से फेंटेंगे।
अगर आपके पास बीटर अवेलेबल नहीं है तो ये जो आईसक्रीम फुलाने की प्रक्रिया है, इसके लिए आप मिक्सर का भी यूज़ कर सकते हो। पहले थोड़ा कम स्पीड पे हम फेंटेंगे, उसके बाद धीरे धीरे स्पीड बढ़ाकर हाई स्पीड पर इसे हम फेंटेंगे। टोटल पाँच से सात मिनट में हमारा आईसक्रीम जो है पूरा फेंट कर, फूल कर रेडी हो जाता है। ध्यान रहे इसमें किसी भी तरह के कोई लंप नहीं रहने चाहिए। ये बिल्कुल एकदम सॉफ्ट और हल्का होने तक आप, आपको फेंट लेना है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो मिश्रण है उसका कलर भी एकदम वाइट हो गया है और ये एकदम शाइनी और सॉफ्ट दिख रहा है। ये बहुत ही हल्का हो गया है अभी फेंटने में और हमको देखने में ही समझ में आता है कि हमारा आईसक्रीम बहुत फूल गया है और एकदम सॉफ्ट इसका टेक्सचर हो रहा है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा मिश्रण जो है आईसक्रीम का वो फेंट कर पूरा रेडी हो गया है और आप देख सकते हो कि ये कितना क्रीमी लग रहा है। अभी इसे ये पूरा फेंट कर जब हमारा हो जाता है उसके बाद फिर से एक बार हम इसे सेट करने के लिए फ्रीज़र में रख देंगे। आईसक्रीम सेट करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि फ्रीज़ आपके फ्रीज़र में किसी तरह की कोई बर्फ़ नहीं होनी चाहिए, मतलब आ, हमेशा आपका डीफ्रॉस्ट किया हुआ होना चाहिए एक दिन पहले फ्रीज़। हमारा जो आईसक्रीम का मिश्रण है वो रेडी है। इसे हम देखिए फ्रेंड्स कितनी क्वांटिटी इसकी बढ़ गई है।
अब हम इसे सेट करने के लिए उसी डब्बे में निकाल लेंगे। पहले जब हम हमने आईसक्रीम सेट किया था, पहले सेटिंग के टाइम हमारा ये आधा डब्बा भरा हुआ था। अभी ये डब्बा हमारा फुल भर चुका है और भी हमारी आईसक्रीम बची हुई है। ये जो लीड है इस पर अगर किसी तरह के का पानी या आ, कुछ होगा तो वो क्लीन कर कर हमें रखना है ताकि हमारे आईसक्रीम में किसी भी तरह के आइस क्रिस्टल्स नहीं आए। अब ये हमें तीन से चार घंटे में सेट हो जाएगी, तो हम सेट करने के लिए फ्रीज़र में इसे रख देते हैं। अब जो हमारी आईसक्रीम बची हुई है उसे हम दूसरे कंटेनर में निकाल कर सेट होने के लिए रख देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा दूसरा कंटेनर भी आधा भर गया है। मतलब आप देख सकते हो कि हमारी आईसक्रीम की क्वांटिटी कितनी सारी हो गई है। सिर्फ आधा लीटर दूध में हमने कितनी सारी आईसक्रीम सेट करी है। Thanks for watching.